हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Sachin Education Hub पर। तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि Absorption Costing और Variable Costing सिस्टम के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। तो अगर हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले variable cost को पकड़कर, तो उसका मतलब तो आप सभी ज़्यादातर जानते ही हो कि एक ऐसा एक्सपेंस जो कंपनी की प्रोडक्शन पे डिपेंड करता है कि जितने नंबर ऑफ यूनिट्स आप ज़्यादा बनाते जाओगे, जितने नंबर ऑफ प्रोडक्शन आउटपुट आपकी चेंज होती जाएगी या आपकी सेल्स इंक्रीज होती जाएंगी, वैसे वैसे आपकी Variable cost भी बढ़ती जाएगी। यानी इन डायरेक्ट इन सिंपल टर्म अगर मैं आपको ये कहूँ कि जो Variable cost है वो कंपनी के रॉ मटेरियल से रिलेटेड होती है, कंपनी के डायरेक्ट लेबर से रिलेटेड होती है। आप ज़्यादातर जब भी कॉस्ट शीट बनाते हो तो direct material, direct labour, direct expenses, ये सब चीज़ें किस में डालते हो? Variable cost के ही तो अंदर डालते हो, राइट। तो ये सब चीज़ें Variable cost कहलाती हैं। आई होप Variable cost के बारे में तो पता चल गया। अब लेकिन हमने ये समझना है कि Variable Costing सिस्टम क्या है और Absorption Costing किसको बोलते हैं, राइट। तो अब सबसे पहले Absorption Costing आ रहा है तो उसके बारे में समझते हैं, देन वेरिएबल के बारे में, और फिर इसके सभी की पॉइंट्स के ज़रिए आप इसका डिफरेंस समझ पाओगे। तो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप में से किसी स्टूडेंट को कोई कॉमर्स सब्जेक्ट से रिगार्डिंग notes चाहिए तो, या फिर आपको किसी भी कॉमर्स सब्जेक्ट से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे online classes भी ले सकते हैं। notes और classes की डिटेल्स दोनों आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल या वेबसाइट पे जाके ये सारी इन्फॉर्मेशन के जरिए notes और classes के बारे में डिटेल्स ले सकते हो। Let's go. अब देखिए, सबसे पहले है Absorption Costing। Absorption Costing का मतलब है कि ये एक फुल Costing method है जिसके अंदर हम हर तरह की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को कैप्चर कर लेते हैं। यानी एक यूनिट बनाने के लिए, एक यूनिट ऑफ प्रोडक्शन करने के लिए आपको कितनी टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट लगी है। टोटल का मतलब जब मैं बता दूंगा, मतलब जब मैं टोटल वर्ड बोल रहा हूं, इसका मतलब ये हुआ कि एक यूनिट बनाते समय जितनी भी आपकी Variable cost पर यूनिट लगी और जितनी भी फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट लगी, वो दोनों ही जब कंसीडर करी जाती हैं, यानी पर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन करते समय, पर यूनिट ऑफ गुड्स बनाते समय अगर आप दोनों तरह की कॉस्ट को कंसीडर कर रहे हो, कौन से दोनों तरह की, Variable cost पर यूनिट और फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट, ये दोनों तरह की कॉस्ट को कंसीडर कर रहे हो तो it is a part of total manufacturing cost. और जब आप total manufacturing cost full consider करते हो तो that is a part of absorption costing. तो Absorption Costing सिस्टम का मतलब है कि एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर हर तरह की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को ले लिया जाता है और जब भी एक यूनिट बनाते हो उसमें Variable cost को भी पता किया जाता है कि कितनी लगी पर यूनिट और फिक्स कॉस्ट को भी पता किया जाता है कितनी लगी है पर यूनिट। तो इसमें दोनों चीज़ें कंसीडर होती हैं, राइट। अब नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि Variable Costing में कौन सी चीज़ होने वाली है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल, यानी उसमें हमें फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट से कोई लेना देना नहीं होता। तो Variable Costing सिस्टम का मतलब है एक ऐसा मैनेजीरियल अकाउंटिंग मेथड जिसमें सिर्फ और सिर्फ जो मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड लिए जाते हैं वो वेरिएबल नेचर वाले लिए जाते हैं, फिक्स्ड वाले नहीं लिए जाते।
यानी इन सिंपल टर्म जो हम Variable Costing method है वो ज़्यादातर हम कंसीडर करते हैं वो सभी एक्सपेंसेस के लिए जो डायरेक्टली प्रोडक्शन से रिलेट होते हैं। मतलब हमें इसमें फिक्स्ड मैटर, मतलब इसमें फिक्स्ड जो एक्सपेंसेस हैं उनसे कोई लेना देना नहीं होता। एक यूनिट पे Variable cost कितनी लग रही है, मींस मटेरियल कितना लग रहा है, मींस लेबर कैसे लग, कितनी लग रही है, जब हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों की बात करेंगे तो that is a part of your variable costing system. और ये जनरली हम ज़्यादातर क्यों यूज़ करते हैं, ताकि हमें कंट्रीब्यूशन मार्जिन पता चल सके और ताकि हम ब्रेक इवन जान सके अपनी कंपनी का, अपने प्रोडक्ट्स का, राइट। तो ये है हमारा Variable Costing सिस्टम। अब जो जो चीज़ें मैंने बोली कंपोनेंट के अंदर, अब उन्हीं चीज़ों को क्लियर कर लेते हैं कि जब आप अपनी कंपनी के अंदर एक यूनिट बनाते समय direct material, direct labour, direct expenses, fixed manufacturing overhead, ये सारी चीज़ें कंसीडर कर लेते हो तो it is a part of absorption costing. But अगर आप डायरेक्ट मटेरियल, लेबर और डायरेक्ट एक्सपेंसेस और वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड सिर्फ फिक्स्ड वाले कंसीडर नहीं करते तो that is a part of variable. मतलब सिर्फ वेरिएबल के बारे में बात करना और डायरेक्ट मटेरियल लेबर तक ही रह जाना तो that is a part of variable. पर अगर आप फिक्स्ड की भी बात बीच में ऐड करके कर रहे हो तो वो Absorption Costing के अंदर ही किया जाएगा। ठीक है जी। इसके बाद अब अगर आपको सपोज करो फिक्स्ड कॉस्ट, आपको इतना तो पता चल गया कि Absorption Costing के अंदर आता है पर वेरिएबल के अंदर नहीं आता या उसको हम कंसीडर नहीं करते, पर स्टिल उसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है। अब ध्यान दो ज़रा कि अगर आप बात कर रहे हो Absorption Costing सिस्टम के अंदर, तो वहाँ पे मैंने पहले ही बता दिया कि एक यूनिट बनाते समय Variable cost पर यूनिट कितनी लगी और फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कितनी लगी है एक यूनिट बनाते समय। यानी यूनिट वाइज बेसिस पे हम ये देखते हैं कि जो फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड है पर यूनिट पे कितने लगे, पर यूनिट पे कितने लगे। ठीक है जी। पर on the other side variable में ऐसा नहीं है। वेरिएबल में क्या किया जाता है, फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड दिए तो जाते हैं पर हम उनको कंसीडर नहीं करते, मींस हम उनको पर यूनिट का पार्ट नहीं बनाते। तो सर कैसे लिखते हैं फिर उनको, यानी उनकी टोटल कॉस्ट ही जानी जाती है और टोटल कॉस्ट के साथ ही उनको डील किया जाता है, मींस उनको पीरियड एक्सपेंस बना लिया जाता है। पीरियड एक्सपेंस का मतलब होता है वो एक्सपेंस जो यूनिट वाइज नहीं चलेगा, इन एन एग्रीगेट चलेगा। तो इन एन एग्रीगेट कितना फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड लगा है, अगर आप सिर्फ इन एन एग्रीगेट बात कर रहे हो तो वो Variable Costing सिस्टम है, पर अगर आप पर यूनिट बेसिस पे फिक्स कॉस्ट, फिक्स्ड कॉस्ट की ट्रीटमेंट करने जा रहे हो तो वो Absorption Costing सिस्टम के अंदर ही पॉसिबल होगा। ठीक है जी। इन्वेंट्री वैल्यूएशन कैसे बोलोगे आप? देखो जब आप Absorption Costing सिस्टम के अंदर बात कर रहे हो ना, तो वहाँ पे फिक्स्ड और वेरिएबल दोनों पर यूनिट बेसिस पे आ रहे हैं और दोनों कंसीडर किए जा रहे हैं, और दोनों कंसीडर होने की वजह से टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी आपकी। तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से आपकी इन्वेंट्री की वैल्यू भी बढ़ जाएगी।
लेकिन अगर आप सिर्फ वेरिएबल पे बात करोगे, यानी फिक्स्ड को as a period expense treat करोगे, या फिर आप ट्रीट ही नहीं कर रहे हो Variable Costing सिस्टम में एज अ पर यूनिट, तो वहाँ पे क्या किया जाएगा, वहाँ पे जो टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होगी आपकी वो सिर्फ Variable cost के ऊपर डिपेंड करेगी, फिक्स्ड को पार्ट नहीं बनाएगा, बनाया जाएगा पर यूनिट बेसिस पे। तो उससे क्या होगा, उससे जो इन्वेंट्री की वैल्यू है वो as compare to absorption costing system कम रह जाएगी। तो आपको तो मतलब है कि अपनी इन्वेंट्री वैल्यू को स्टेबल रखना, बेटर बनाना और कुछ नहीं है। मतलब कॉस्ट ना ज़्यादा लगे पर इन्वेंट्री, मतलब इन सिंपल टर्म इन्वेंट्री का स्टॉक आपके पास पड़ा होना चाहिए पर उसकी कॉस्ट ज़्यादा ना लगे, आपको ये होता है, राइट। तो इन्वेंट्री वैल्यू एक तरीके से कह लो कि ज़्यादा और कम किस में है, हमने अब ये बात करी, ठीक है। तो ज़्यादा आपको Absorption Costing में पे करनी पड़ जाएगी, लेकिन कम आपको Variable Costing सिस्टम दे रहा है। अब आते हैं प्रॉफिट की रिपोर्टिंग करते समय। Absorption Costing सिस्टम के अंदर प्रॉफिट वेरी करता रहेगा। क्यों? क्योंकि Variable cost भी पर यूनिट ही देखा जा रहा है और फिक्स्ड कॉस्ट भी पर यूनिट देखा जा रहा है। यानी एक यूनिट में जितना बदलाव होगा वो फिक्स्ड प्लस वेरिएबल दोनों के हिसाब से कंटिन्यू करने के बाद प्रॉफिट वेरी करेगा। यानी जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा वेरी करेगा, क्योंकि अगर अकेला Variable cost होता तो बात अलग होती, लेकिन नहीं, इसमें फिक्स्ड कॉस्ट भी साथ-साथ चेंज होती जाएगी जैसे जैसे आप अपने प्रोडक्शन को चेंज करते जाओगे। तो दोनों चीज़ें पर यूनिट बेसिस पे चले जाना, दोनों चीज़ों को कंसीडर कर लेना, दोनों का लेवल ऑफ प्रोडक्शन पे डिपेंड होना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या है, due to fixed overhead expenses वहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉफिट वेरी करेगा। यानी सपोज करो एक यूनिट बनाने का पाँच रुपये है, अब एक यूनिट पाँच रुपये मतलब one unit is equal to five rupees हो गया। अब सिमिलरली मैंने अब फिक्स्ड ओवरहेड का मतलब क्या है कि पर यूनिट रेट फाइव रुपीज़ ही रहेगा। अब आप पहले एक यूनिट बनाते थे, अब दो बना रहे हो, तो पहले जहां पाँच रुपये लगती थी कॉस्ट फिक्स्ड ओवरहेड वाली, वो अब दस रुपये लगने लग गई। बात तो वही हो गई ना। लेकिन अगर यहीं पे वो पीरियड एक्सपेंस होता तो पूरा पचास हज़ार एज अ टोटल हम लिख देते, वहाँ पे प्रोडक्शन चाहे दस हज़ार करो, चाहे बीस हज़ार करो, चाहे तीस हज़ार करो, वो सारी की सारी दस हज़ार ही रहनी थी। तो इसका मतलब मेरा ये है कि अगर Variable cost में एज अ पीरियड एक्सपेंस मान रहे हो ना फिक्स, फिक्स्ड को, और सिर्फ वेरिएबल को पर यूनिट बेसिस पे चला रहे हो और सिर्फ वेरिएबल की बात ही कर रहे हो वहाँ पे, तो वहाँ पे जो आपका प्रॉफिट होगा ना वो डिपेंड करेगा सिर्फ वेरिएबल पे, क्योंकि पर यूनिट जितनी ज़्यादा बढ़ाओगे Variable cost के ऊपर डिपेंडेंस आएगी और Variable cost ही डिसाइड करेगा कि प्रॉफिट कितना आगे जाएगा। तो जितनी Variable cost होगी उस बेस पे, बेसिस पे ही आपका जब प्रॉफिट डिसाइड होता है तो it will be a part of variable costing. तो pro-, profit is solely depend on variable cost, it is a part of variable costing. लेकिन अगर प्रॉफिट दोनों चीज़ों पे डिपेंड है, वेरिएबल प्लस फिक्स की पर यूनिट कॉस्ट पे, तो वो चीज़ वेरी करेगी, मतलब प्रॉफिट वहाँ पे चेंज होता रहेगा, स्टेबल नहीं रह सकता, ठीक है।
डिसीजन मेकिंग, अब देखो ऑब्वियस ही बात है, हम डिसीजन किसके बेसिस पे लेना पसंद करेंगे। हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि अगर हम शॉर्ट टर्म डिसीजन लेना चाहते हैं ना तो हम वेरिएबल के बेसिस पे लें, क्योंकि वेरिएबल मतलब चेंजेस होते रहना, राइट, प्रोडक्शन में चेंजेस ज़्यादा करते रहना। तो वहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए अगर डिसीजन लेने हैं ना तो सिर्फ Variable cost को देखकर लो, क्योंकि फिक्स्ड का मतलब होता है जब आप लंबे समय की बात कर रहे हो। तो Absorption Costing सिस्टम अगर हम वे-, लेकर चलें ना तो शॉर्ट टर्म डिसीजन मेकिंग में बिल्कुल काम, काम का नहीं है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म डिसीजन लेने हैं तो शायद Absorption Costing सिस्टम आपको कुछ मदद कर सकता है, क्योंकि उसमें फिक्स्ड चीज़ें ज़्यादा हैं। लेकिन on the other side variable costing में फिक्स चीज़ों के ऊपर ध्या-, ध्यान नहीं दिया जाता, जिसकी वजह से it is more useful for the short term decision, क्योंकि यहाँ पे आपको शॉर्ट टर्म डिसीजन में कंट्रीब्यूशन जल्दी पता चल जाता है और कंट्रीब्यूशन के बेसिस पे ही अगर आप अपने डिसीजन ले लेते हो तो वो कई बार आपको बेटर निक-, बेटर रिजल्ट दे देते हैं। ठीक है जी, तो this is all about your क्या, this is all about your differences between absorption costing system and variable costing system. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा दोनों का डिफरेंस। थोड़ा शॉर्ट है लेकिन इजी है, अच्छे से क्लियर हो गया है तो वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा के जाइएगा। नेक्स्ट वीडियो तक वेट करिएगा। Thank you so much, have a nice day.